वैक्सीन के दो डोस लगने के बाद में भी मृत्यु हुई, इसके बारे में बातचीत करूंगा। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. दिल्ली के बहुत मशहूर हड्डी के रोग तज्ञ, अस्थि रोग तज्ञ, orthopaedic surgeon doctor Shekhar Agarwal, इनकी मृत्यु हुई कुछ दिन पहले। हालांकि उन्होंने दो वैक्सीन के डोज लिए हुए थे और दो डोज लेने के बावजूद भी उनकी मृत्यु हुई। वो पहले मेदांता हॉस्पिटल में एडमिट थे, बाद में उनकी ऐसी इच्छा थी वे परमानंद हॉस्पिटल में भी अपने अंतिम सांस लिया जाए, इसलिए उनको बाद में परमानंद हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया और वहाँ उनकी मृत्यु हुई। क्या होता है कि वैक्सीन के दो डोज लिए, इसका मतलब अभी आपको कुछ होगा नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वायरस का, Corona वायरस का म्यूटेशन बहुत फास्ट हो रहा है और फिर म्यूटेटेड वायरस जो है उसके ऊपर वैक्सीन काम नहीं कर रही। वैक्सीन लेने के बाद में स्पेशली जिनको कोमॉर्बिड इलनेसेस है, ब्लड प्रेशर है, किडनी का प्रॉब्लम है, डायबिटीज है, हार्ट का प्रॉब्लम है, तो ये कोमॉर्बिडिटी है उनको, तो ये लोगों ने तो स्पेशल प्रिकॉशन लेना जरूरी है। वैक्सीन लेने के बावजूद भी ऐसा समझना चाहिए कि हमने वैक्सीन ली नहीं है और वैक्सीन ली नहीं ऐसा समझकर बर्ताव करना चाहिए, बिहेवियर करना चाहिए। एक मास्क पहनना, डिस्टेंसिंग रखना, ये सब करना जरूरी है। समझो आपको Corona हुआ तो आपको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ेगी, वेंटिलेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसा बोला गया है, हमने बोला है। Corona होगा मगर एकदम कम मात्रा में या कम विरुलेंट कंडीशन रहेंगी, बहुत सीरियस पेशेंट होगा नहीं। मगर अभी ये खबरें आ रही है कि वैक्सीन लेने के बावजूद भी लोगों की मृत्यु हुई। तो स्पेशली एजेड लोग जो है, 50 साल के ऊपर जो है वो लोग, जिनको कोमॉर्बिड कंडीशंस है, इलनेसेस है, वो लोग, उन्होंने तो ये ख्याल में ही रखना चाहिए कि भाई हमने वैक्सीन ली नहीं है, भूल जाना चाहिए कि हमने वैक्सीन लिया है करके, क्योंकि दो डोज लेने के बाद में भी Corona बहुत लोगों को हो रहा है और दो डोज लेने के बावजूद भी Corona होने के बाद वो वेंटिलेटर पे गए हैं और मृत्यु हुई है। तो सब लोगों को ये रिक्वेस्ट है कि ऐसा मत समझो कि हमने वैक्सीन ली है तो अभी बस कुछ नहीं होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वैक्सीन लेने के बाद में यंग लोगों को तो अच्छा प्रोटेक्शन है, ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर एजेड लोगों ने वैक्सीन लेने के बावजूद भी उनको कुछ भी हो सकता है। तो मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना, हाथ धोना, ये जो प्रिकॉशनरी मेजर्स बताए हुए हैं वो प्रिकॉशनरी मेजर जारी रखना चाहिए। Thank you very much.